आम आदमी पार्टी के पार्षद Tahir Hussain के ऊपर भी सवालों के घेरे में है कि उनकी छत पर पेट्रोल पंप और पत्थर काफी मिले हैं।
सख्त एक्शन लो, सख्त एक्शन लो उसके।
नहीं, आपने क्या किया फिर? नहीं तो पर पार्टी
मेरे पास पुलिस नहीं है, अगर पुलिस होती तो हम भी सख्त एक्शन लेते।
पर अभी पार्टी में।
मेरा अपना ये मानना है कि देश की सुरक्षा को लेके और जो इस तरह के दंगे होते हैं, मैं ये सुबह से देख रहा हूँ, इसके ऊपर राजनीति नहीं होनी चाहिए। आम आदमी पार्टी का है कोई, या बीजेपी का है, या कोई कांग्रेस का है, जिन जिन लोगों ने दंगों को उकसाने की कोशिश की, जिन जिन लोगों ने दंगे करवाए, उनको बख्शा नहीं जाना चाहिए, चाहे कोई भी हो, चाहे मेरे मंत्रिमंडल में कोई है, किसी को नहीं छोड़ना है। उनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लो।
जेल में डालो।
उस पर आप बयान क्या पूछ रहे हो लोगों से? आपका क्या कहना है जी, आपका क्या कहना है जी, आपका क्या कहना है जी? कहने से दंगे वालों को सजा मिलेगी क्या? इससे सजा मिलेगी? ऐसे ऐसे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम चलेगा हमारा?
जेल में डालो।
उठा के जेल में डालो जो भी दोषी हैं, उनके वाले दोषी हैं उनको डालो, हमारे वाले दोषी हैं डबल सजा दो उनको, किसी को बख्शो मत। राजनीति करना बंद करो देश की सुरक्षा के साथ, देश के साथ राजनीति करना बंद करो।
सर राजनीति तो इतना हो गया कि बारह बजे जज को बदल दिया गया जो कल दिए थे वाजपेयी।
ये दुखदाई है,
Sir, what is the uh, preliminary estimate of the damage that has been caused?
क्या कहेंगे जुडिशरी पे विश्वास पैदा होगा।
Uh, how many people affected?
वो ऐसा Estimate है नहीं, अब करेंगे सारे, revenue department is going to do it.
How many?
Sir ता, Tahir Hussain मामले पर पार्टी लेवल पर भी कुछ पार्टी लेवल पर भी कुछ बात
मैंने कह दिया आपको, मैंने कह दिया आपको, सख्त से सख्त सजा दो, जो सजा बनती है उसे डबल सजा दे दो अगर कोई आम आदमी पार्टी वाला पकड़ा जाता है तो। एक तो जो इंजर्ड लोग हैं, जो जो सरकारी हॉस्पिटल्स में आ रहे हैं, उनको तो हम पूरी उनका इलाज कर ही रहे हैं, लेकिन अगर कोई प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज कराता है तो फरिश्ते स्कीम जो दिल्ली सरकार की एक्सीडेंट विक्टिम्स के लिए थी कि अगर कोई भी रोड एक्सीडेंट विक्टिम है और उसको आप वो अगर किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके इलाज कराता है तो उसका सारा खर्चा दिल्ली सरकार देती है, उस फरिश्ते स्कीम को राइट अफेक्टेड लोगों के लिए भी लागू कर दिया गया है। आज शाम तक ऑर्डर्स जारी हो जाएंगे। तो अब जो भी लोग अपना इलाज, राइट अफेक्टेड लोग जो हैं, जो अपना इलाज उसमें हमने क्राइम इन्फेक्टेड अफेक्टेड लोग भी और राइट अफेक्टेड लोग भी दोनों के लिए जारी कर दिया है कि जो लोग भी अपना प्राइवेट अस्पताल में इलाज कराएंगे तो हॉस्पिटल को रिइंबर्समेंट दिल्ली सरकार कर देगी, आ, उनके इलाज का कोई खर्चा नहीं लगेगा। तो जो लोग इलाज करा के चले गए वो तो चले गए, लेकिन अभी जो लोग प्राइवेट में अभी जिनका इलाज चल रहा है उनको इसका फ़ायदा मिलेगा, या आगे अगर कोई भगवान ना करे और कोई दुर्घटना हो तो उनको भी इसका फ़ायदा मिलेगा। दूसरा, कर्फ्यू वाले एरियाज़ के अंदर कुछ लोगों को मुझे पता चला था कि दिक्कत आ रही है क्योंकि कर्फ्यू की वजह से वो लोग निकल नहीं पा रहे। वहाँ पे हम दिल्ली सरकार खाना पहुँचाने का इंतज़ाम शुरू कर दिया आज से, और इसमें हम एन जी ओज़ की मदद ले रहे हैं, आर डब्ल्यू एज़ की मदद ले रहे हैं, local M L As, councillors, public representatives, उनके ज़रिए हम खाना पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। Round the clock helpline numbers जारी किए जा रहे हैं रिलीफ और रिहेबिलिटेशन के लिए। वो नंबर्स की डिटेल्स हम आप लोगों को अभी दे देंगे। और एस डी एम्स को नोडल ऑफिसर नियुक्त किया गया है इन सभी हेल्प डेस्क के लिए। ये जो अफेक्टेड एरियाज़ हैं इसमें छः एस डी एम्स हैं अभी और बारह एस डी एम्स को और नियुक्त किया जा रहा है, तो टोटल इस एरिया में अठारह एस डी एम्स हो जाएंगे, ताकि और गहन तरीके से आ, आ, यहाँ पे रिलीफ और रिहेबिलिटेशन मेजर्स इम्प्लीमेंट किए जा सकें। चार नाइट मजिस्ट्रेट्स की नियुक्ति की जा रही है, जो रात को भी अगर ज़रूरत पड़ेगी किसी तरह के रिलीफ की तो वो प्रोवाइड करेंगे। जिन लोगों की मौत हो गई है उनको हर एक को, उनके परिवार को दस-दस लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा, जिसमें एक लाख रुपया एक्सग्रेशिया और नौ लाख रुपए डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के बाद होगा। माइनर के केस में डेथ ऑफ अ माइनर में पाँच लाख रुपए का मुआवजा, परमानेंट इनकैपेसिटेशन पाँच लाख रुपए का मुआवजा, सीरियस इंजरी पे दो लाख रुपए का मुआवजा, माइनर इंजरी पे बीस हज़ार रुपये का मुआवजा, अगर कोई ऑर्फन हो जाता है तो तीन लाख रुपए का मुआवजा, एनिमल लॉस पाँच हज़ार रुपये प्रति एनिमल, रिक्शा के लिए पच्चीस, रिक्शा अगर जल गई या रिक्शा ख़राब हो गई मतलब बर्बाद हो गई तो पच्चीस हज़ार रुपये का मुआवजा, ई रिक्शा के केस में पचास हज़ार रुपये का मुआवजा, किसी का घर पूरी तरह से जल गया तो पाँच लाख रुपए का मुआवजा, और अगर कोई किराएदार था तो एक लाख रुपए किराएदार को उसके बिलोंगिंग्स के लिए और चार लाख रुपए मकान मालिक को घर जलने के लिए। और अगर घर को पूरी तरह से नहीं जला लेकिन सब्सटैंशियल डैमेज है तो ढाई लाख रुपए का मुआवजा।
और कॉमर्शियल यूनिट, दुकान वगैरह अगर किसी की जल जाती है तो पाँच लाख रुपए तक का मुआवजा जो अनइंश्योर्ड है। जिन लोगों के घर पूरी तरह से जल गए या सब्सटैंशियल जल गए और उनको इमीडिएट राहत की ज़रूरत है, क्योंकि ये सब कागज़ी कार्रवाई में थोड़ा सा समय लग सकता है, जिन लोगों को इमीडिएट ज़रूरत है उन्हें पच्चीस हज़ार रुपये का एक्स ग्रेशिया तुरंत दे दिया जाएगा ताकि उनकी ज़िंदगी सुचारू रूप से चल सके। जैसे मैंने कहा कि हेल्पलाइन भी है, ऑफिसर्स के दफ्तर भी हैं, लेकिन एक ऐप भी डेवलप किया जा रहा है, एक आध दिन में वो जारी कर दिया जाएगा, जिसके ज़रिए लोग अपने यहाँ पे इसमें अपने क्लेम दाखिल कर सकते हैं और उसके बाद उनको बुला के उनके उनसे सारे डॉक्यूमेंट्स भरवा लिए जाएंगे। कई लोगों के जिनके घर पूरी तरह से जल गए, उनके ID card, Aadhaar card, community certificate, income certificate, property deeds वगैरह जल गए होंगे, तो उसके लिए स्पेशल कैंप्स रेवेन्यू डिपार्टमेंट लगाएगा जगह जगह पे, ताकि उनको ये कागज़ दोबारा बनवाने में दिक्कत ना हो। ईस्ट दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को कहा जा रहा है कि उस एरिया में, मैं जब कल गया था, चारों तरफ पत्थर पड़े हुए थे, चारों तरफ जले हुए, तो उन उस एरिया की सफाई के लिए तुरंत कार्रवाई करे। मोहल्ले के लेवल पे हर जगह पीस कमिटीज़ बनाई जा रही हैं। इसमें बहुत सारे लोगों की दुकानें जल गई जो हो सकता है उनके पास इंश्योरेंस हो, बहुत सारे लोगों के व्हीकल्स जल गए जिनके पास हो सकता है इंश्योरेंस हो। तो फाइनेंस डिपार्टमेंट को कहा गया कि इंश्योरेंस कंपनीज़ के साथ टाई अप करके अगर इंश्योरेंस कंपनीज़ भी वहाँ पे कैंप लगा के और इसको जल्द से जल्द लोगों के क्लेम्स को सेटल कर सके। दिल्ली फाइनेंस कॉरपोरेशन को कहा जा रहा है कि जिन लोगों की दुकानें और रोज़गार ख़त्म हो गए उनको इजी टर्म्स के ऊपर सब्सिडाइज्ड लोन्स दिए जा सके। कई बच्चों की किताबें जल गई, तो उस इलाके के स्कूलों में कहा जा रहा है कि उन बच्चों को, चाहे प्राइवेट स्कूल के हों चाहे सरकारी स्कूल के हों, बच्चों को किताबें और यूनिफॉर्म्स फ्री में प्रोवाइड की जाएंगी। और जो बच्चे अभी सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम देने वाले थे और इस वजह से नहीं दे पाए, उनकी लिस्ट बना के इन दोनों बोर्ड्स को भेज दी जाएगी और बोर्ड ने कहा है उन लोगों ने कि इनकी दोबारा परीक्षा का वो इंतज़ाम करेंगे। तो ये सारे एफर्ट्स हैं।
सर ये जीटीबी हॉस्पिटल में ज़्यादातर जो घायल हुए हैं।
मैं ख़ास तौर से सरकारी हॉस्पिटल्स जो हमारे हैं, उनको, उन्होंने बहुत शानदार काम किया, सभी डॉक्टर्स ने बहुत शानदार काम किया। मैं खुद भी गया था कई सारे हॉस्पिटल्स में, कई बार गया था और रात दिन मेहनत की है डॉक्टर्स ने भी और सभी कर्मचारियों ने, पैरामेडिक स्टाफ ने। बहुत ज़्यादा प्रेशर था उन लोगों के ऊपर और उन सब लोगों को मैं बधाई देना चाहता हूँ।
सर वो जीटीबी अस्पताल बड़ा अस्पताल है जहाँ पर ये सब हो रहा है, वहाँ पे सीटी स्कैन मशीन खराब पड़ी हुई है।
चल रही है, ये बता रहे हैं हेल्थ मिनिस्टर बता रहे हैं चल रही है।
चल रही है अभी दिन तक तो नहीं चल रही थी, अब अब ठीक हो गई है।
चल रही है सुबह से, सुबह से चल रही है।
आज सुबह से चल रही है।
नहीं मुख्यमंत्री जी, मैं पूछना चाहता हूँ कि जो जो लोग बेघर हो गए हैं और अभी रहने का कोई इंतजाम नहीं है, उनके लिए आप।
रैन बसेरों के अंदर टेम्पोरेरी इंतजाम कर रहे हैं। वैसे जो मुझे बताया गया है, अगर किसी को भी ज़रूरत है तो रैन बसेरे में कर सकता है। मुझे बताया गया कई कुछ लोग जो हैं वो अपने रिश्तेदारों के आसपास दोस्तों के यहाँ चले गए हैं।
अरविंद जी, एक सवाल ये है कि इस पूरे एपिसोड में आरोप प्रत्यारोप भी लगने शुरू हो गए हैं, उठने शुरू हो गए हैं।